इस होलिनेस स्वेयदना मुफद्दल जी महराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ सिंदे जी उपमुख्यमंत्री देवेंद्र जी इसकारकम में उपस्तित अन्य सभी मान्यवर महानुभाव आप सभी के बीच आना मेरे लिए परिवार में आने जैसा होता है और जो मैंने आज आपकी विडियो देखा फिल्म देखी तो मेरी एक शिकायत है और मैं चाहूँगा कि इसमें सुधार कीजिए आपने बार बार उसमें मान्यव मुख्यमंत्री और मान्यव प्रदान मंत्री कहा है मैं आपके परिवार का सदस्य हूँ न मैं यहाँ प्रदान मंत्री हूँ न मुख्यमंत्री हूँ और शायद मुझे जो सौभाई के मिला है वो बहुत कम लोगों के मिला है मैं चार पीडी इस परिवार के साथ जुड़ा हूँ चार पीडी और चारों पीडी मेरे घर आई है ऐसा सौभाई के बहुत कम लोगों के मिलता है और इसलिए मैं कहता हूँ कि फिल्म में जो बार बार मुख्यमंत्री और प्रदार्द्री है मैं तो आपके परिवार का सदस्य हूँ और हर बार एक परिवार के सदस्य के रूप में आने का जब भी अवसर मिला है मेरी खुश्या अनेक गुना बढ़ गई है कोई समुदाय कोई समाज या संगठन उसकी पहचान इस बात से होती है कि वो समय के अनुसार अपनी प्रासंगिक्ता को कितना कायम रखता है समय के साथ परिवर्तन और विकास की कसोटी पर दाओदी बहरा समुदाय ने हमेशा खुद को खरा साबित किया है आज अल जमया तुष सेफिया जैसे सिख्षा के महतोपून केंदर का विस्तार इसका एक जीता जाकता उदारन है मैं संस्ता से जुड़े हर व्यक्ति को मुंबई शाका शुरू होने की और डेड़ सो साल पुराना सपना पुरा हुआ है आपने पुरा किया है मैं आपको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ बहुत दिल से बढ़ाई देता हूँ साथियों दाओदी बहरा समुदाए और मेरा रिष्टा कितना पुराना है ये साहे दिल कोई ऐसा होगा जिसको पता ना हो मैं दुनिया में कहीं पर भी गया वो प्यार एन एक प्रकार चे बरस्ता रहता है और मुझे तो मैं हमेशे एक बात जुरूर बता दूए मैं सहिर्णा साथ साथ 99.8 थी मैं ऐसे ही चला गया हमा सरतूर 99 एज में वो बच्चों को पढ़ा रहे थे जी मेरे मन को वो घटना आज भी इतना प्रेरित करती है क्या कमिट्मेंट नई पीडी को प्रसीशित करने का सयदना साब का क्या कमिट्मेंट 99 एज में भी बैठ करके बच्चों को पढ़ाना सूरत में हमारा बहुत बड़ा जल्सा था मैं भी था उसमें तो सहीदना साब मुझे का आप मुझे बताओ मैं क्या काम करता मैंने का मैं कौन होता हूं आपको काम बताने वाला लिगुन का बड़ा आगर था तो मैंने का देखिए गुजरात को हमेशा पानी का संकट रहता है आप उसमें कुछ जुरूर और मैं आज भी कहता हूं उस वह एक बात को आज इतने साल हो गए पानी के रख्षा के काम में आज भी बहरा समाज के लोग जी जान से लगे हुए जी जान से लगे हुए यह मेरा सवगाई के है और इसलिए मैं कहता हूं कूपोशन के खिलाब लड़ाई से लेकर जल सवरक्षन के अभियान तक समाज और सरकार कैसे एक दुसरे की ताकत बन सकते हैं हमने साथ मिल करके वो किया है और मैं इसका गवरवन हो करता हूं और विशेशकर इस होलिनेस सेदना मुहमद बुरहवदिन साथ उनके साथ जम्म मुझे चर्चाय करने का अवसर मिला उनकी सक्रियता उनका सयोग मेरे लिए भी एक प्रकार ने मारदर्शक रहा है मुझे एक बहुत बड़ी उर्जा मिलती थी और जब मैं गुजराथ से दिल्ली गया आपने गादी समा ली वो प्यार आज भी बना हुआ है वो सिलसिला चलता ला इन दोर के कारकम में ही जोलिनेश डॉक्टर सेयद ना भुपदल सैभुदिन साथ और आप सब लें अपना जो सने मुझे दिया था वो मेरे लिए बहुत अनमोल है साथियों मैं देश ही नहीं जैसा मैंने कहा विदेश मैं भी कहीं जाता हूँ तो मेरे बहुरा भाई भेन रात में अगर दो बज़े भी लेंड किया है तो दो पांच परिवार तो आये ही है एरपूर्ट पे मैं उनको कभी कहता हूँ इतनी खन में आप क्यों कर चुर रहा थे नहीं बोले आप आये हैं तो बस हम आगए वो दुनिया के किसी भी कौने में क्यों नहीं किसी भी देश में क्यों नहीं उनके दिलों में भारत की चिंता और भारत के लिए प्रेम हमेशा दिखाई देता था आप सभी की ये भावनाएं आपका ये प्यार मुझे बार बार आप तक खींच लाता है साथियों कुछ प्रयास और कुछ सफलताएं ऐसी होती है जिनके पीछे कई दसकों के सपने लगे होते है मुझे बात पता है कि मुंबई शाखा के रूप में अल जमया तुझ सैफिया का जो विचार हो रहा है इसका सपना दसकों पहले ही जो खोली ने सेयदना अब्दुलकादिर नईबुद्दिन साब ने देखा था उस समय देश गुलामी के दौर में था शिक्षा के छेत्र में इतना बड़ा सपना अपने आप में बहुत बड़ी बात थी लेकिन जो सपने सही सोच से देखे जाते हैं वो पूरे होकर के रहते हैं आजदेश जब अपनी आज़ादी के अमरितकाल की यात्ता शुरू कर रहा है तो सिक्षा के छेत्र में बहुरा समाद के योगदान के हैमियत और भी बड़ जाती है और जब आज़ादी के 75 साल की यात करता हूँ तो मैं एक बात का जिक्र जरूर करूँगा और मेरा तो आप सबसे आगर हैं कि जब भी आप सूरत जाएं या मुंबई आएं एक बार दांडी जुरूर हो आईए दांडी यात्रा मात्मा गांदी जी की आज़ादी का एक टर्निंग पॉइंट था लेकिन मेरे लिए सबसे बड़ी बात वो है कि दांडी यात्रा में दांडी एक में नमद सत्यागर के पहले गांदी जी आपके घर में रुके थे दांडी में और जिम मैं मुख्यमंत्री बना तो मैंने आपसे प्रासना की सेदना साब से मैंने कहा कि सेदना साब मेरे दिल में बहुत बड़ी इच्छा है एक पल के गमाए बिना वो बहुत बड़ा बंगलो समुद्र के सामने है बिलकुल वो पूरा बंगलो मुझे दे दिया और आज वहां बढ़िया स्मारक बना हुआ है दांडी यात्रा की स्मृति में सेदना साब के वो यादे दांडी यात्रा के साथ अमर हो चुकी है आज देश नई राष्ट्रिय शिक्षा नितिजे से सुधारों के साथ यहां बहुत सारे पुराने और वर्तमान बायचंसलस बैटे हैं, मेरे सारे साथी रहे हैं। अमृत काल में जिन संकल्पों को हम आगे बढ़ा रहे हैं। महिलाओं को, बेटियों को आधुनिक शिक्षा के नए आउसर मिल रहे हैं। इसी मिसन के साथ अल जमयातु सेफिया भी आगे बढ़ रहा है। आपके केरिकलम भी आधुनिक शिक्षा के हिसाब से अपग्रेडेट रहता है। और आपकी सोज भी पूरी तरह से अपडेटेड रहती है। विशेश कर महिलाओं की शिक्षा को लेकर इस संस्था के योगदान सामाजिक बढ़लाव को एक नई उर्जा दे रहा है। सात्यों, शिक्षा के खेत्र में भारत कभी नालंदा और त्यक्थ सिला जैसे विश्विविदालों का केंद्र हुआ करता था। पूरी दुनिया से लोग यहां पढ़ने और सिखने आते थे। अगर हमें भारत के वैभाव को वापिस लाना है, तो हमें शिक्षा के उस गवरव को भी वापिस लाना होगा। इसलिए आज भारतीय कलेवर में ढली आदुनिक शिक्षा व्यवस्ता यह देश की प्रात्मिक्ता है। इसके लिए हम हस्तर पर काम कर रहे हैं। आपने देखा होगा, पिछले आट बरशों में, रिकार्ड संख्या में, यूनिवर्सिटीज भी खुली हैं। मेडिकल एजुकेशन जैसे फिल्ड में, जहां युवाओं का रुजान भी हैं, और देश की जरुरत भी हैं। आप देखिए, 2004 से 2014 के बीच, देश में 145 मेडिकल कॉलेज खोले थे। जबकि 2014 से 2022 के बीच, 260 से ज़्यादा मेडिकल कॉलेज खोले गए। बिच्टे आठ भर्षों में, देश में, और एक खुशी की बात हैं, देश में हर सप्ता, एवरी बीच, एक उनिवर्सिटी और दो कॉलेज खोले हैं। एवरी बीच, यह स्पीड और स्केल इस बात के गवाँ हैं, कि भारत उस युवापीडी का पूल बनने जा रहा है, जो विश्व के भविश्य को दिशा देगी। साथियों, महात्मा गांदी कहते थे कि सिक्षा हमारे आसपास की परिस्तित्यों के अनुकूल होनी चाहिए, तभी उसकी सार्थक्ता बनी रह सकती हैं। इसलिए देश ने सिक्षा व्यवस्ता में एक और अहम बडलाव किया है। यह बडलाव है, एजुकेशन सिस्टिम में स्थानिय भाषा को महत्म देदा। अब हम देख रहे थे सारा गुजराती में, जिस प्रकार से कवीता के माध्यम से जीवन के मुल्यों की चर्चा हमारे साथियों ने की, मात्रु भाषा की ताकत गुजराती भाषी होने के कारण बहुत शब्दों को से उपर उस भावना को पकड़ पा रहा था, मैं अनुभ इसको ही शिक्ष्या का एक पैमाना बना दिया था, दुरुभाग्य से आजाद के बाद भी हम उस हीन भावना को डोते रहे, इसका सबसे बड़ा नुक्सान हमारे गरीब के बच्चों को, दलीतों, पीछडों और कमजोर वर्क को हुआ, प्रतिबा होने के बाद भी उन्हे केवल भाषा के आधार पर प्रतियुगिता से बाहर कर दिया जाता था, लेकिन अब, मेडिकल और एंजिनिरिंग जैसी पढ़ाई भी, स्थानिय भाषा में की जा सकेगी, इसी तरह भारतिये जरूरतों के हिसाब से देश ने और भी कई बढ़लाव किये हैं, पिछले कुछ वर्सों में हमने पैटेंट इको सिस्टिम पर काम किया, और पैटेंट फाइल करने को आसान बनाया है, आज IIT, IISC जैसे समस्तानों में पहले से कहीं ज़्यादा संख्या में पैटेंट फाइल हो रहे हैं, आज सिक्षा के शेत्र में बड़े पहमाने पर टेकनलोजी का इस्तेमाल हो रहा है, इसलिए स्कूलों में लर्निंग टूल का उप्योग होने लगा है, अब युवाओं को किताबी ज्यान के साथ ही स्किल, टेकनलोजी और इनोवेशन के लिए तैयार किया जा रहा है, इससे हमारे युवाँ रियल वर्ल के प्रॉल्डमन्ट के लिए तैयार हो रहे हैं, उनके सॉलूशन्स खोज रहे हैं, साथियों, किसी भी देश में उसका एजुकेशन सिस्ट्रीम और उसका इंडिस्ट्रिल एको सिस्ट्रीम दोनों ही मजबूत होना जरूरी होता है, इंस्ट्रिटूट और इंडिस्ट्री ये दोनों एक दूसरे के पूरक होते हैं, ये दोनों युवाँं के भविशे की नीव रखते हैं, दावदी बहरा समाज के लोग तो खासकर बिजनेस में काफी सक्रिय भी और सफल भी हैं, बीते आठ नव वर्षों में आपने इज अब डूइंग बिजनेस की दिशा में एतियासिक जुदारों को देखा है, उसके प्रभाव को महसूस किया है, इस दौरान देश ने 40,000 कम्प्लाइंसिस को खत्म किया, सेंकडो प्रावधानों को डिक्रिमिनलाइज किया, पहले इन कानूनों का डर दिखा कर, एंट्रेप्रिडर्स को परिशान किया जाता था, इससे उनका बिजनेस प्रभावित होता था, लेकिन आज सरकार जौब क्रिश्टर्स के साथ खड़ी, और उनको पूरा समर्थन देने वाली सरकार है, पिछले कुछ वर्षों में विश्वास का अभुत्पुर्वा वातान तैयर हुआ है, हम 42 सेंट्रल एक्ट में सुधार के लिए जन विश्वास बिल लेकर आए हैं, कारोबारियों में भरोसा जगाने के लिए हम विवास से विश्वास योजना लेकर के आए हैं, इस बार के बजेट में भी टैक्श दरों में सुधार जैसे कई कदम उठाए गए हैं, इसे करमचारियों और उद्द्यम्यों के हाथों में जादा पैसा आएगा, इन बजलावों से जो युवा जौब क्रेटर बनने का सपना देख रहे हैं, उनके लिए आगे बढ़ने के कई अवसर पैदा होंगे, साथियों, एक देश के रुप में भारत के लिए विकास भी महत्वपुण हैं और साथ साथ विरासत भी महत्वपुण हैं, यही भारत में हर पंत, समुदाए और विचार धारा की भी विशेस्ता रही हैं, इसलिए आज देश परंपरा और आधुनिकता के संगम की तरफ विकास के रास्ते पर आगे बढ़ रहा हैं, एक और देश में आधुनिक फिजिकल इंफ्रासेक्टर मन रहा है, तो साथ ही देश सोशल इंफ्रासेक्टर भी निवेश कर रहा हैं, आज हम परवत त्योहारों की प्राचिन सांजी परंपरा को भी जी रहे हैं, और त्योहारों की खरीदारी के दोरान आधुनिक टेकनलोजी से पेमेंट भी कर रहे हैं, आपने देखा होगा, इस बार के बजेट में नई टेकनिकों की मदद से प्राचिन अभी लेखों को डिजिटाइल करने का एलान भी किया गया है, और मैं अभी हमारे जो पुरानी, सद्यों पुराने जो पुरान है, हस्त लिखित, वो देख रहा था, तो मैंने आगर किया कि भारत सरकार की बहुत बड़ी योजना है, हमारे साने ये चीजे डिजिटलाइज हो जानी चाहिए, आने वाली पीडियों को काम आएगी, किसी भी पद्धती से जुड़े, अगर कोई प्राचिन टैक्स है, तो उन्हें डिजिटाइज किया जाना चाहिए, बिच में मैं मंगोलिया गया था, तो मंगोलिया में हस्त प्रत, भगवान बुद्ध के जमाने की कुछ चीजे थी, अब माँ पड़ी थी, तो मैंने कहा कि आप मुझे दे दीजे, मैं उसको डिजिटलाइज करता हूँ, और उस काम को हमने कर दिया, हर परंपरा, हर आस्था, एक सामर्त है, युवाओं को भी इस अभियान से जोड़ा जाना चाहिए, दावदी बहरा समाज इसमें, बहुत बड़ी भूमी का निभा सकता है, इसी तरह, परियावरन समुरक्षन हो, मिलेट्स का प्रसार हो, आज भारत, इन विश्वयों पर, पूरे विश्व में बड़े अभियान को लीड कर रहा है, आप इन अभियानों में भी, जन्ध भागिदारी को बढ़ाने के लिए, इन्हें लोगों के बीच लेकर जाने का संकल्प ले सकते हैं, इस वर्द भारत, जी ट्वेंटी जैसे महत्वपों, वैश्वी के मंच की अधिक्स्ता भी कर रहा है, बहुरा समाज के जो लोग, विदेशों में फैले हैं, वो इस अवसर पर विश्व के सामने, सामर्थवान होते, भारत के ब्रेंड एम्बेसेडर का काम कर सकते हैं, मुझे विश्वास हैं, कि आप हमेशा की तरफ इन जिम्मेदारियों का उतनी ही खुशी से निर्वाहन करेंगे, विख्षिद भारत के लक्स तक पहुंचने में, दाओदी बहरा समुदाई, अपनी महत्वपुन भूमी का निभाता रहा है, निभाता रहेगा, ये मेरा पुरा विश्वास है, और इसी कामना, और इसी विश्वास के सार, आप सभी को, मैं फिर से एक बार, बहुत बहुत सुब कामनाई देता हूँ, और इस पवित्र आउसर पर, आपने मुझे यहां आने का आउसर दिया, सहिरना साब का विशेष प्यार रहा है, पार्णामेन चल रही थी, फिर भी मेरे लिए यहां आना, उतना ही महत्वपुन था, और इसलिए मुझे आज आकर के, आप सब के रहे से बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ,